दोस्तों आप लोगों को पताई होगा कि इस बार के जो ब्रिक्स का मीटिंग है वो साउथ अफरीका के जोहनर्सबर्ग शहर में आवजित किया गिया है और इस मीटिंग को एटेंड करने के लिए प्रधान मंतरी नरंदरो मोदी साउथ अफरीका पहुंच भी चुके है पर दोस्तों इस बार के ब्रिक्स का मीटिंग काफी खास होने वाला है क्योंकि बताया जा रहा है कि इस बार के ब्रिक्स के मीटिंग में कई सारे अन्य गेश्ट देशों को भी बुलाया गया है और इस बार के इन गेश्ट देशों का संख्या काफी अधिक है और इन में से पर दोसो यहाँ पर हैरान करने वाला वात ये है कि इन देशों में पाकिस्तान का नाम दूर दूर तक नहीं है। इस बार साउथ अफरिका को ब्रिक्स के नित्रित्यों करने का मौका मिला है और इस मौके को देखते हुए साउथ अफरिका के प्रेसिडेंट सिरिल रमपोसा के द्वारा करिवन 67 देशों के लीडरों को इन वाइट किया गया है। अरविया और पालेस्टीन को भी बुलाया गया है हाला कि इसे लेकर कहीफ़ कनफरमेशन नहीं है अगर इन 67 देशों में अगर पाकिस्तान का नाम शामिल नहीं है तो एक तरीके से पाकिस्तान को डूब मरना चाहिए। ब्रिक्स के मीटिंग के लिए ले जा सकता है तो चाइना जो पाकिस्तान के इतने करिफतरिन एलाई है तो वो क्यों प्रयास नहीं किया पाकिस्तान को ब्रिक्स में ले जाने को लेके। अब दोस्तों यहाँ पे अगर ब्रिक्स कंट्रियों को देखा जाए तो इन देशों को उबरते हुई एकोनोमी के रूप में ही गिना जाता है और इनहीं उबरते हुए एकोनोमी के कारण ही इन पाँच देशों के द्वारा ब्रिक्स जैसे संस्ताव को बनाया गया है पर अब BRICS को economy के एक alternative के रूप में भी देखा जा रहा है जिन कारणों के वज़ा से कई सारे देश SAV है जो BRICS का हिस्सा बनना चाहता है। दूसे तरफ दोस्तो अगर economy के मामले के साथ पाकिस्तान को जोड़ा जाये तो यहाँ पे पाकिस्तान का कुछ भी लेना देना नहीं है क्योंकि economy के मामले में पाकिस्तान संपूर्ण रूफ से अंगुठा चाफ है। किया भी जाता तो वहाँ पे पाकिस्तान के द्वारा केवल मात्रे एक ही काम किया जाता और वो था भीक का कडोरा फैलाना और जितना हो सके माल बटोरना। जबकि भारत यहाँ पे ब्रिक्स के लिए बंगला देश जैसे देश को लेके जा रहा है वो फिलाल एक उवरते हुए economy हैं और उपर से दोस्तों भारत के साथ अच्छा relation रखने के कारण बंगला देश आज कई तरीके के benefit को हासिल कर रहा है जबकि पाकिस्तान जो पंगा जो चकल कंटिशन और अन्до शो खो एकॉनमिक ग्रोफ है वो पाकिस्तान से नीचे है लेकिन फिरभी फैलिस्टीन का वैलु है लेकि पाकिस्तान का कोई वैलु नहीं है अब दोस्तान के मेडिया हाॉज किया जा रहा है और लगातार भारत को खोशते हुए यही का जा रहा पाकिस्तान का में मकसद था जबकि दोस्तों अगर भारत के तरफ से कोई रणनिती बना के पाकिस्तान के इंट्री को रोका गया है तो अगर पाकिस्तान ब्रिक्स का मेंबर होता और भारत इसका मेंबर नहीं होता तब पाकिस्तान के तरफ से भी यही प्रयास किया जाता कि भ कि एक खैर का तवज्जो रखना तो पाकिस्तानी मीडिया को एटलिस नहीं चाहिए पर दोसो मेरा यहाँ पर मानना यह है कि ब्रिक्स के मीटिंग में साउथ अफरीका भी नहीं चाहता है कि पाकिस्तान जैसा कोई ऐसे देश आए जो कि इस मीटिंग को केवल मातर अपने प् करके अवश्य बताईए दोस्तों आज के इस वीडियो को यही पही करते हैं समाफ्त किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो मिलेंगे तब तक के लिए जैहिंद बंदे मातरम